हमने ये ये काम किया, ये क्यों बात आप नहीं बताते? आप कह रहे कटेंगे बटेंगे और पता नहीं क्या जुड़ेंगे।
ये आपका आरोप है, बड़ा आरोप है, जवाब लेते हैं। एक विभाजनकारी नीति है, एक विभाजनकारी नीति है और सनातन के नाम पर अपना सियासी काम सेट करना है।
एक बात आप समझ लीजिए मेरी बात, देश को मत बांटिए, देश को मुत्तहिद रखने दीजिए, और देश जब तक मुत्तहिद नहीं होगा हमारे देश का विकास नहीं हो सकता है।
जी अजय आलोक।
अमित जी, मुझे लगता था कि मोतियाबिंद हुआ पड़ा है लोगों को, दिखता नहीं है, लेकिन एक्चुअली ये अंधे हो गए हैं। ये मोदी विरोध में ऐसे अंधे हो गए हैं कि ये देश नहीं देख नहीं पा रहे हैं कि देश कितना तरक्की कर रहा है, और अजीज भाई तो उत्तर प्रदेश कितनी तरक्की कर रहा है ये भी नहीं देख पा रहे हैं। कितने हाईवे, कितने इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट, मेट्रो का कितने फेज का निर्माण, क्या क्या चीज नहीं हो रही है। जिस उत्तर प्रदेश में चार से छह घंटे ये लोग बिजली नहीं दे पाते थे, वहां पे आज उत्तर प्रदेश में बाईस से चौबीस घंटे गांव में बिजली आ रही है। लेकिन अजीज भाई को दिखेगा नहीं, आंख की रोशनी चली गई है मोदी विरोध में और योगी विरोध में। लेकिन छाती पीटने से होगा क्या? वन ट्रिलियन इकोनॉमी यूपी बनने जा रहा है आपके ना चाहते हुए, क्योंकि योगी जी पैसा घर नहीं ले जाते हैं अखिलेश जी की तरह, वो जनता के काम में लगा देते हैं। चौदह हजार करोड़ का हाईवे अब दस हजार करोड़ में बनने लगा है। कैसे बनने लगा है? गुणवत्ता भी पहले से बढ़िया है। आप देख नहीं पा रहे हैं, अंधे हो गए, तो इसमें हमारा क्या दोष है? उपलब्धि हम नहीं बता सकते उपलब्धि, अरे सबसे बड़ी बात है, देश कितना भी प्रगति करे कि देश कितना भी तरक्की करे, जिस देश की जड़ों में अगर अपनी संस्कृति और अपनी राजनीतिक चेतना और अपने धर्म को बचाने की जागृति ना हो, वो देश आगे नहीं बढ़ सकता है। आप लोग की दिक्कत यह है कि आप लोग इस्लाम को बढ़ाने वालों के साथ, चाहे वो किसी भी तरह से बढ़ाएं, उनके विरोध में आप एक शब्द नहीं बोल सकते, क्योंकि आपको लगता है भाईजान नाराज हो जाएंगे। हमें ऐसा नहीं लगता है। हम पूरे देश को एक चश्मे से देखते हैं, हम मुसलमानों को भी उसी चश्मे से देखते हैं जिस चश्मे से हिंदू को देखते हैं। इसीलिए हमारी योजनाओं में पंद्रह परसेंट आबादी होने के बावजूद पैंतीस परसेंट का फायदा मुसलमानों को मिल जाता है।
जी।
लेकिन उस पर हमें दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो उस देश का हिस्सा है। हमें दिक्कत है बाहरियों से, रोहिंग्या से, बांग्लादेशियों से और देश के उन गद्दारों से जो ऐसे ऐसे लोगों को बैठा के अपने वोट बैंक की राजनीति कर रहे हैं।
अमीश भाई दस सेकंड मुझे दे दे प्लीज सर, दस सेकंड
ये हम नहीं होने देंगे। यही बात योगी जी ने कहा है।
सर, दस सेकंड सर, दस सेकंड।
जी अजीज खान।
अमीश भाई, ये घुसपैठिए की बात कर रहे हैं, दस साल से केंद्र में है, कितने घुसपैठियों को पकड़ा इन्होंने? क्या कोई सूची जारी की कि ये बांग्लादेशी हैं, इतने घुसपैठिए आ चुके, कोई सूची है इनके पास? लगातार इस तरीके का आरोप प्रत्यारोप कर रहे हैं। मैं कह रहा हूं इस तरीके से ध्रुवीकरण का प्रयास कर दे, आप सूची क्यों नहीं जारी करते? आप ये क्यों नहीं बताते कि इतने घुसपैठिए यहां पे आ गए?
ठीक है,
सिर्फ स्टेटमेंट देंगे, सिर्फ बंटवारे की राजनीति करेंगे, सिर्फ नाम, खाली नाम दे करके घुसपैठिए घुसपैठिए कि साहब इतने घुसपैठिए आ गए।
ठीक है।
साहब आप राजनीति करेंगे हिंदू और मुसलमान की?
आनंद, आनंद दुबे, आनंद दुबे, आप भी, आप भी इस बात से सहमत हैं?
हम कहते हैं आप घुसपैठियों की सूची जारी करिए आप।
आप भी इस बात से सहमत हैं जो विवेक ने बोली? और क्या राहुल गांधी को कनाडा में जो हिंदुओं पर अटैक हुआ उस पर बयान देना चाहिए था? आपके गठबंधन के पार्टनर है। पॉइंट नंबर टू, देवेंद्र फडणवीस ने बोला है कि कुछ लोग डर पैदा करके वोट जिहाद करने वाले हैं। कांग्रेस और उसके सहयोगी दल और उसके साथ वाली पार्टियां ऐसा करवाना चाहती हैं जैसा लोकसभा चुनाव में हुआ था। यानी वोट जिहाद कर कर आप मुसलमान का वोट तो एकमुश्त करना चाहते हैं और हिंदू का वोट डिवाइड करना चाहते हैं।
अमीश भाई नमस्ते।
अमीश भाई नमस्ते। देखिए, ऐसा है कि हम कल भी कह रहे थे, आज भी कह रहे हैं और कल भी कहेंगे कि हमारे किसी हिंदू भाई बहन पर, चाहे देश में हो चाहे विदेश में हो, अगर कोई अत्याचार कर रहा है, कोई उनको अपमानित कर रहा है, कोई उनके साथ मारपीट कर रहा है, हिंसा कर रहा है, तो हम उसका विरोध करते हैं, हम निषेध करते हैं। कल ही आपके चैनल पर हमने अपनी भावना बता दी थी कि हम कनाडा सरकार के खिलाफ हैं, कनाडा सरकार के ऊपर हमारा गुस्सा है कि वहां रह रहे हमारे हिंदू भाई बहनों को आप संरक्षण नहीं दे पा रहे हैं। कुछ चंद उपद्रवी खालिस्तानी उनको एक प्रकार से प्रताड़ित कर रहे हैं या उनके ऊपर मारपीट कर रहे हैं।
फडणवीस की बात पे आपका रिएक्शन।
तो हमारा स्टैंड एकदम क्लियर है। आए? हेलो
देवेंद्र फडणवीस की वोट जिहाद के आरोप पर आपका रिएक्शन।
अमीश भाई, मैं वही बता रहा हूं, मैं वही बता, अब आता हूं अपने यहां। देखिए, देवेंद्र फडणवीस जी जब से लोकसभा के चुनाव का नेतृत्व करते हुए बुरी तरह परास्त हुए हैं, तब से वो बेचैन है, गलत सलत बयानबाजी कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जो महाराष्ट्र के मुसलमान हैं उन्होंने वोट जिहाद करके महाविकास आघाड़ी को जिताया। हमारी आपत्ति यह है कि क्या भारत या महाराष्ट्र के मुसलमान मतदाता नहीं है? आप स्पष्ट एक जीआर निकालिए, एक कानूनन दस्तावेज पर साइन करिए कि हाँ, हम महाराष्ट्र के मुसलमानों को भारत का संवैधानिक मतदाता नहीं मानते हैं, वो लोग जिहादी, बात खत्म हो गई। एक तो आप उनको बार-बार अपमानित कह रहे हैं, कर रहे हैं ये कह के कि वो लोग वोट जिहादी हैं, और अब जब विधानसभा का आगामी चुनाव चल रहा है, दो चार दस दिन बाद वोटिंग होना है, तब आप फिर कह रहे हो कि जो महाराष्ट्र के मुसलमान हैं ये एक षड्यंत्र रच के बहुत बड़ा जिहाद करने वाले हैं ताकि फिर बीजेपी को नुकसान हो और महाविकास आघाड़ी को फायदा हो।
जी।
अरे शर्मनाक है ये बयान, और उससे भी ज्यादा शर्मनाक ये बयान है कि जब योगी आदित्यनाथ जी और अजय आलोक जी बैठकर ये कहते हैं कि हिंदुओं आप बहुत डरे हुए क्यों हो, आपके मंदिर का घंटा नहीं बजेगा। आपको क्या लगता है अजय आलोक जी कि आपका हमारे देश में रहने वाला हिंदू इतना डरपोक और कमजोर हो गया है? दस साढ़े दस साल से आपकी केंद्र में सरकार है, आप तो बहुत बड़े हिंदूवादी पार्टी हो, आपने क्या ऐसा कुकर्म कर दिया है कि हिंदू कमजोर हो गया भाई? अरे कोई मुख्यमंत्री जब किसी दूसरे राज्य जाता है तो कहता है कि देखो मैं एक मुख्यमंत्री हूं, मैंने विकास का मॉडल बनाया है, मेरे काम को देखते हुए आप भी यहां विकास की गंगा बहाओ और हमें मतदान करो। हमें याद है कि नरेंद्र मोदी जी कहते थे गुजरात मॉडल को देखते हुए दूसरे राज्य को भी सीखना चाहिए।
जी जी जी।
अरे योगी आदित्यनाथ जी, आप जिस राज्य में जा रहे हो विकास की तो बात ही नहीं हो रही है, केवल हिंदू मुसलमान, केवल धर्म की बात, हिंदू खतरे में आ गया, अरे बटेंगे तो कटेंगे, अरे भाई इकट्ठा हो जाओ, एक रहोगे तो नेक रहोगे। अरे भाई आपको क्यों ऐसा लगता है कि सब डरे हुए हैं, सब बटने वाले हैं, एक नहीं है, इसके लिए नेक नहीं है?
ओके ओके अजय आलोक, अजय आलोक क्यों आप चाहते हैं कि एक रहे नेक रहे? क्यों चाहते हैं बटे बटे? क्यों कहते हैं बटेगा तो कटेगा?
ये कहां कैसा बने, ये कैसा कोई षड्यंत्र है क्या इसके पीछे?
ओके जवाब। जी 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 अजय आलोक,
देखिए, इनकी बातें सुनिए, इनको इनकी शिवसेना की तो बातें सुन के मुझे हंसी आने लगती है और मुझे रोना भी आने लगता है बाला साहब ठाकरे जी को याद करके।
हंसी और रोना दोनों एक साथ।
ये मुसलमान के वोट पे डिपेंडेंट हो गई है शिवसेना। मुसलमान मुसलमान के वोट पे अब शिवसेना डिपेंडेंट हो गई है।
इनके दवाई कराओ भाई अमीश भाई को, दवाई हंसी रोना संगवा आ रहा है।
नाम बदल लीजिए, शिवसेना क्यों रख रहे हैं नाम, भाईजान सेना रख लीजिए। अब एक पे बीच में नहीं। दूसरी बात मैं ये कह रहा हूँ कि हम तो जहाँ जा रहे हैं हम वहाँ हम बोल रहे हैं कि बटोगे तो कटोगे, एक रहोगे नेक रहोगे। और उसका कारण है 120 करोड़ की संख्या है पूरे विश्व में हिंदुओं की। क्रिश्चियन और इस्लाम के बाद तीसरे सबसे बड़े धर्म हम ही हैं आज की भी तारीख में, और इसलिए टारगेट है कि हमारा ही कन्वर्शन करवाओ। अभी जैसे स्वामी दिमाग दीपांकर जी ने आपको बताया कि कांधार से हम गायब हो गए, अफगान ईरान से गायब हो गए, पाकिस्तान से हम गायब हो गए। आज़ादी के समय 18 परसेंट थे, आज घट के पाकिस्तान में एक परसेंट से कम, बांग्लादेश में आठ परसेंट। कहाँ गए ये हिंदू? सबको बना दिया भाईजान कन्वर्ट करके, क्योंकि हमारे धर्म में नहीं सिखाता है, हिंदू के धर्म में रामायण या गीता में नहीं लिखा है कि अपने धर्म का विस्तार अपनी ताकत पे करो, अपने जोड़ पे करो। और धर्मों में लिखा है। हमारे धर्म में किसी दूसरे धर्म वाले को काफिर नहीं कहा जाता है। बाकी लोग मानते हैं कि जो उनके धर्म को नहीं मानता उसे काफिर कहते हैं। हमें इसीलिए संगठित रहना है। अब आपको हिंदू के संगठित होने पे भी शिवसेना को आपत्ति हो रही है। बाला साहब ठाकरे की आत्मा स्वर्ग से आप लोग को धिक्कारती होगी या श्राप देती होगी कि कौन से पाप किए थे कि ऐसा बेटा पैदा हो गया कि
आनंद दुबे, आनंद दुबे,
अच्छा अमीश भाई एक मिनट, अमीश भाई एक मिनट, अमीश अमीश भाई, अमीश भाई पीड़ा क्या है बताऊं?
पूरी की पूरी विचारधारा खत्म कर दी।
इनको हिंदू संगठित करने में कोई मजा नहीं है। हिंदू संगठित होकर इनको वोट करे ताकि सत्ता में आए और मलाई खाएं और मनमानी करें, अपने अहंकार और तानाशाह को चरम पर ले जाएं।
सत्ता में तो है ही, मलाई खाने का काम आपका है, हमारा नहीं।
पीड़ा वहां है, पीड़ा वहां है।
सत्ता में रह के हम सेवा करते हैं, मलाई नहीं खाते हैं।
हिंदू तो ऑलरेडी इकट्ठा है, हिंदू तो ऑलरेडी इकट्ठा है, हिंदू तो एक है, लेकिन हिंदू एक होके जब अयोध्या में हराता है, हिंदू जब रामेश्वरम में हराता है, हिंदू जब रामटेक
सत्ता का मतलब मलाई आपका है, उद्धव ठाकरे का है, इसलिए पीछ में खंडर बोक के गए, बाला साहब को तिलांजलि देके कब्र में लेटा दिया, चिता तक नसीब नहीं होने दी।
एक सेकंड, आनंद दुबे,
में हराता है, हिंदू जब नासिक
अरे क्या
आनंद दुबे,
में हराता है, तब बेचैनी होती है, तब पीड़ा होती है।
हराता हराता है, बाला साहब ठाकरे को याद करो, रो, माफी मांगी आप लोग बाला साहब की आत्मा से, उनके पूरे
यस यस, आपको आपका
स्वामी दीपांकर
विचारों को कब्र में सुला
डिफीट और
कुछ ऐड करना चाह रहे हैं।
दिया आपने, चिता तक
बेचैन होने का कारण हम
स्वामी दीपांकर, टेन सेकंड, स्वामी
की अग्नि तक नहीं नसीब
जान चुके हैं।
दीपांकर,
होने दी।
आपकी जो दवाई है ना, वो जनता समय समय पे कर रही है। आप बीमार चल रहे हैं, ये जो मानसिक रूप से बीमार है ना, उसकी दवाई
ठीक है, स्वामी दीपांकर, स्वामी दीपांकर
मैं अमीश अमीश
आपको समय समय पे जनता कर, अभी अयोध्या में की है छोटा सा टैबलेट अभी अयोध्या में
जी, स्वामी दीपांकर,
अमीश अमीश
दिया है ना, अभी बड़ी दवाई आपकी बाकी है देश से, देश में अभी बहुत बड़ी दवाई होगी आपकी।
अमीश अमीश बाबू, मैं आ, सभी बैठे हुए सम्मानित प्रवक्ता,
आनंद दुबे कह रहे हैं अयोध्या ने टैबलेट दे दिया है, बड़ी दवाई बाकी है अभी बीजेपी वालों की, अभी पूरे देश में हारना बाकी है।
हाँ मैं मैं ये कह रहा हूं कि टैबलेट, कैप्सूल, क्रोसिन जो दिन, हाँ मैं
हिंदू हिंदू चिल्लाएंगे निपट जाएंगे। विपक्ष कह रहा है कि ये हिंदू हिंदू चिल्लाते रहेंगे, राम मंदिर भी बनाया लेकिन निपट गए, दवाई बाकी है अभी बीजेपी की पूरे देश के अंदर।
मैं ये कह रहा हूं और बहुत जिम्मेदारी के साथ, आ, बहुत ज़िम्मेदारी के साथ अमीश भाई कह रहा हूं, टैबलेट, कैप्सूल, क्रोसिन जो देना है आपस में एक दूसरे को दीजिए। मगर पीड़ा की बात कही तो पीड़ा की बात तो जरूर कहूंगा। पीड़ा की बात करने वाले आनंद भाई हैं, विवेक भाई हैं, अजीज भाई को कहूंगा नहीं, और वेला की कह सकता हूं विपक्ष है, अजीज भाई को भाई कहता हूं, मगर इतना जरूर कहता हूं कि जब कश्मीर में नरसंहार होता है तो पीड़ा होती है, पालघर में सन्यासी मारे जाते हैं तो पीड़ा होती है, हिंदुकुश से गायब हो जाते हैं तो पीड़ा होती है, हम लोग बांग्लादेश में उल्टे टांग दिए जाते हैं तो पीड़ा होती है। अगर उसके बाद भी अगर आपको लगता है कि हिंदुओं का संगठित होना अगर गलत है, गुनाह है, तो मुझे लगता है तो आप लोग उनका सुपारी ले लिए, इसका मतलब हिंदुओं का संगठित होना कैसे गुनाह हो सकता है, कैसे अपराध हो सकता है? राम गोपाल को छाती में गोली मार दिया जाता है, सब लोग मौन रहते हैं, ये देख करके let me let me complete let me complete Ram
अमीश भाई पांच सेकंड, Amish भाई पांच second,
Anand Anand Dubey आपके बीच में नहीं बोले स्वामी दिवांकर।
Gopal को छाती में गोली मार <coughs> राम गोपाल को छाती में गोली मार दिया जाता है, कोई एक बार नहीं बोलता, और उसके हत्यारों को पांव में गोली मारा जाता है, पॉपकॉर्न की तरह उछलने लगते हैं। भाई साहब, हिंदू होना गुनाह नहीं है। अमेरिका में बैठी राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार थी तुलसी गबार्ड, कहती थी I am proud Hindu. Rishi Sunak ने आकर कहा I am proud Hindu. Swami Vivekananda ने उस समय कहा था मुझे हिंदू होने पर गर्व है। और देश के प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल जी कहते थे हिंदू तन मन हिंदू जीवन, रग रग हिंदू मेरा परिचय। बाला साहब कहते थे हिंदू होना गर्व है। मुझे लगता है हिंदू होने से बड़ा गर्व इस धरती पर ना कोई था, ना है, ना हो सकता है। और हिंदुओं का संगठित होना ही एकमात्र कवच है। मैं अपने आनंद भाई से भी कहूंगा और विवेक भाई से भी, अगर जो यही बट गए तो यकीन मानिए हर गली नुक्कड़ पर कट गए। और कटने का अर्थ मात्र पीस में नहीं
पांच सेकंड,
आपके
होता, कटने का अर्थ
पांच सेकंड,
आपके आपके संगठित होने की नियत ही
अपनी संस्कृति से, कटने का अर्थ अपने क्षेत्र से,
पांच सेकंड अमीश भाई,
गलत है।
अपनी भाषा से,
समस्या आपकी नियत
ओके, आनंद
अपने प्रांत से
है।
दुबे, आनंद दुबे, आनंद दुबे, कटने का अर्थ है अपने क्षेत्र से कटना, अपनी भाषा
होता है।
अमीश भाई पांच सेकंड।
से कटना, अपनी संस्कृति से कटना, अपने विचारों से कटना, अपने पूर्वजों से कटना।
आचार्य जी, आचार्य जी, आचार्य जी, आपको बड़ी पीड़ा हो रही है ना गोपाल मिश्रा जी की मृत्यु पर, बड़ी पीड़ा हो रही है पालघर के साधु की जब निर्मम हत्या कर दी गई, लेकिन वही पीड़ा आपको तब नहीं होती जब मुंबई और महाराष्ट्र में रह रहे हिंदी भाषी हिंदुओं को दौड़ा दौड़ा कर पीटा जाता है।
आनंद
महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के लोग उनके खोमचे को जब लात मारकर गिरा देते हैं, उनकी रोजी रोटी छीन लेते हैं। डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर जी के दिए गए संविधान के तहत कोई कहीं भी जाकर अपनी मजदूरी रोजी रोटी जब करना चाहता है, तब आपको पीड़ा नहीं होती आचार्य जी? क्या हिंदी भाषी लोग हिंदू नहीं है?
तो उन्होंने तो कहा, आपने सुना नहीं उनका विचार, उन्होंने बोला था कि भाषा के आधार पे भी नहीं बंटना चाहिए, जिले के आधार पे भी नहीं बंटना चाहिए, उन्होंने तो क्लियर कट बोला।
उत्तर प्रदेश से बिहार के आए हुए नौजवान हिंदू नहीं है? नहीं तो नहीं तो मतलब जब एक हिंदू दूसरे हिंदू को पीट रहा है, हिंसा कर रहा है और भारतीय जनता पार्टी की बी टीम बनकर खुलेआम सरकार में आना चाहता है, तब आपको पीड़ा दिखाई नहीं देती आचार्य जी? मतलब सहूलियत के हिंदू, फायदे के हिंदू, मजबूरी के हिंदू, सत्ता के हिंदू, ऐसा हिंदू, ये
अमीश भाई उत्तर दें।
जितने जित, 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 जितने अलंकार आप हिंदू के लिए लगा रहे हैं, यानी सत्ता के हिंदू मानसिकता की, मतलब आप जितने अलंकार हिंदुओं के लिए लगा रहे हैं शायद किसी और के लिए लगा सकते हैं, जवाब है नहीं।
कैसी परिभाषा है? अरे हिंदू कितना सहिष्णु है, हिंदू कितना हिंदू कितना वसुधैव कुटुंबकम है, हिंदू गर्व से कहो हम हिंदू हैं, तब हमारा हिंदुत्व तो आपको दिखाई नहीं देता।
ओके स्वामी दीपांकर,
जब हम दबाए जाते हैं, कुचले जाते हैं, तब हमारा
ओके स्वामी
मैं बस
हिंदुत्व आपको दिखाई दिखाई नहीं देता।
दीपांकर, स्वामी दीपांकर,
और जब सत्ता छिन जाती है तब हिंदू
मैं
ओके
एकता
मैं अप,
स्वामी दीपांकर,
की बात होने लगती है।
मैं
वाह रे
एक बड़ी खबर आ रही है फिर।
अपने आनंद भाई सुनिए, आनंद भाई, मैं अपने आनंद भाई से एकदम बिल्कुल रिस्पेक्टफुली कहना चाहता हूं, मैंने भाषा क्षेत्र सब चीजों पर बोला, किसी भी चीज से हिंदू का अगर कहीं अहित होता है तो वो गलत, अपराध और बुरा है, एकदम क्लियर कट सुनिए।
हिंदुओं।
मगर उसके बावजूद मैं अपनी बात को लेकर के एकदम क्लियर हूं। और आपको इस समय न्यूज 18 पर जब बात बोल रहे थे तो करोड़ों हिंदू सुन रहे होंगे, करोड़ों हिंदू।
स्वामी दीपांकर, मेरा प्रश्न आपसे ये है, आपके लिए, आपके लिए हिंदू पहले है या देश पहले है?
हाँ, हिंदू पहले या भारत पहले?
मेरे लिए अगर हिंदू रहेगा तो देश रहेगा ना भाई।
हिंदू पहले या भारत पहले? नहीं, ऐसा तो ये, अरे ये क्या मतलब हुआ?
मैं ये कह रहा हूं कि किसी के पास सब, किसी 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 के पास सत्तावन, किसी के पास सत्तावन देश हैं।
कॉन्स्टिट्यूशन पहले होना चाहिए। आप धर्मवाद की बात करते हैं, हिंदू को संगठित करना चाहते हैं, नियत आपकी खराब है, राजनीति के लिए करना चाहते
एक second,
अमीश बोलने तो दीजिए,
हैं आप, माइनॉरिटीज
Swami Dipankar, Swami Dipankar on
बोलने तो दीजिए।
उत्पीड़न करने के लिए करना चाहते हैं आप।
screen, no one else. Swami Dipankar, okay Swami Dipankar please.
हाँ,
अमीश भाई निसंदेह किसी के लिए भी पहले देश होगा, बिल्कुल सबसे पहले देश है, देश होगा तो हम होंगे ना।
देश या हिंदू पहले?
और उसी देश का जब अतिक्रमण कर दिया जाता है वक्फ बोर्ड द्वारा, मुझे उस विचार से दिक्कत है। जब उसी देश को बांट दिया जाता है, मुझे उस देश से दिक्कत है। लेने के बाद भी अपना देश, मेरे देश में रह रहे लोगों को बांग्लादेश में पीटा जाता, पाकिस्तान से समाप्त कर दिया जाता है, मुझे उस विचार से दिक्कत है। आपको दिक्कत नहीं है क्योंकि आप खालिद मशाल की, हमास के आतंकियों की अपने केरल में सभा कराते हैं, चाइना का चश्मा लगाते हैं, उसके बाद एक सन्यासी से पूछते हैं, शर्म आनी चाहिए आपको। और जो आपको नहीं आती, मुझे हिंदू से मतलब है, हिंदुस्तान से मतलब है, मुझे किसी आपके विचार और शैतान से मतलब नहीं है।
आप जैसे संन्यासी, अब आप सुनिए, मैं आपको किसी से मतलब नहीं है, आपको बीजेपी से मतलब है, आपको सत्ता से मतलब है, आपको वोट बैंक से मतलब है।
ये आपका विचार है।
मुसलमानों को उत्पीड़न करो, हिंदुओं को संगठित इसलिए मत करो कि भजन कीर्तन हो, मेडिटेशन हो, धर्म पहले।
बांट दीजिए।
हिंदुओं को संगठित करो, वोट बैंक बनाओ और इन मुसलमानों को नेगेटिव दिखाओ। यह है आपका एजेंडा। आपकी दो साल की यात्रा एंटी मुस्लिम रही है और जो चीज एंटी मुस्लिम हो प्रो इंडिया नहीं हो सकती। यह भारत के कॉन्स्टिट्यूशन को लेकर के चलना है, इसमें सबको लेकर चलना पड़ेगा।
नहीं, पर कैसे एंटी मुस्लिम हो गई? उसमें तो, उसमें तो ये आपका विचार हो सकता है, अपना विचार किसी पे थोपना सही विचार
हाँ,
अमीश,
नहीं है मेरे लिहाज से स्वामी दीपांकर, क्योंकि आप पे
अमीश
नहीं नहीं, यही इनका विचार है।
व्यक्तिगत,
बोले
मुझे 10 सेकंड
आप पे
ना कि हिंदू मुस्लिम एकता
दीजिएगा अमीश।
व्यक्तिगत आपकी यात्रा, आपकी यात्रा को लगातार एक लॉबी टारगेट कर रही है।
जिंदाबाद, ये बोले हिंदू मुस्लिम एकता जिंदाबाद,
Your reply 10 seconds.
मैं मात्र अमीश इतना कहता हूं बड़ी जिम्मेदारी के साथ, अगर मेरी पूरी यात्रा में, दो साल की यात्रा में अगर जो विवेक श्रीवास्तव एक शब्द मुस्लिम के विरुद्ध मेरा बोला हुआ दिखाएं तो मैं डिबेट से उठकर चला जाऊंगा। और अगर जो इन्होंने झूठ बोला और गलत बोला, जिसके ये हैबिचुअल ऑफेंडर हो चुके हैं, ये डिबेट से जाएं।
तो बोल दीजिए हिंदू मुस्लिम एकता जिंदाबाद। मैंने बोल दीजिए आज टीवी के ऊपर हिंदू मुस्लिम एकता जिंदाबाद, हिंदू मुस्लिम एकता जिंदाबाद।
है आपके बात?
आचार्य दीपांकर बोलो, बोलो आज सबके सामने, हिंदू मुस्लिम एकता जिंदाबाद, भारत जिंदाबाद।
आप हैं इस चीज की स्थिति में? हिंदू हिंदुस्तान हिंद की भूमि जिंदाबाद।
हाँ बोलो हिंदू मुस्लिम एकता जिंदाबाद, बोलो, बोल सकते हो तो बोलो, आज दिखाओ अपना बड़ा दिल।
बोल दिया, हो गई तसल्ली, हो गई तसल्ली। ये वो बुलवा रहा है जिसको जो हिंदू को मानता ही नहीं, जो कह रहा हिंदू जो, जो कह रहा हिंदुओं की आरती उतरेगी,
नहीं है तुम्हारा दिल बड़ा, छोटा दिल है तुम्हारा। हाँ आज आज दिल छोटा
एक एक करके
वो हमसे बुलवाना चाहता है।
है, दिल बड़ा छोटा है
देखिए, यहाँ पर हिंदू
अमीश बाबू आप हैं,
तुम्हारा, इस
मुस्लिम की बात नहीं है, इसमें
वो डिबेट को
संन्यासी का दिल बहुत छोटा है।
इसमें विषय की बात है, पॉलिटिकल विषय की बात है।
कंडक्ट आप कर रहे हैं।
मैं फिर बार बार कह रहा हूं, ये जायज बात नहीं है। लेकिन बहुत बड़ी खबर आ रही है, मुझे बड़ी खबर की तरफ जाना होगा। संजय राउत के सगे भाई ने एक बड़ा बयान दे दिया है। संजय राउत के बड़े के भाई सुनील राउत के मामले में विवाद और बढ़ गया है। सुनील राउत के खिलाफ एफआईआर दर्ज हो गई है। इस समय की ये बड़ी खबर है। विरोधी उम्मीदवार को बकरी कहा था। इससे पहले शिवसेना के अरविंद सावंत ने विरोधी उम्मीदवार को माल कहा था, महिला उम्मीदवार को माल कहा था। यानी कुल मिलाकर इससे पहले इंडिया अलायंस के ही एक पार्टनर ने रिजेक्टेड माल कहा था सीता सोरेन को झारखंड में, यानी झारखंड से महाराष्ट्र तक टारगेट पे महिला कैंडिडेट है इंडिया अलायंस की। मैं सीधा रुख करता हूं आनंद दुबे। चलिए, देवेंद्र फडणवीस वोट जिहाद की बात कर रहे हैं, योगी आदित्यनाथ हिंदू बटेगा तो कटेगा की बात कर रहे हैं, लेकिन आपके नेता तो कोई माल की बात कर रहा है, कोई कुछ और बात कर रहा है। क्या कहना चाहते हैं आप? क्यों कोई बकरी कह रहा है?
देखिए, अरविंद सावंत जी ने जब अरविंद सावंत जी ने जब विवादित टिप्पणी की तो उसके बाद उन्होंने क्षमा मांगी, खुले दिल से कहा कि साइना एनसी मेरी बहन समान है, जाने अनजाने अगर मेरे मुंह से मेरे शब्दों से उनको पीड़ा हुई है तो मैं क्षमा मांगता हूं। बड़ापन होकर उन्होंने क्षमा मांगा। अब आता हूं सुनील राउत पर। सुनील राउत एक मंच पर भाषण दे रहे थे, वो कहना ये चाह रहे थे कि मेरे सामने भारतीय जनता पार्टी को कोई उम्मीदवार नहीं मिल रहा है, कौन बलि का बकरा बनेगा, तो उनको कोई नहीं मिला, तो एक बकरी, मतलब उन्होंने महिला की संज्ञा देके बकरी कहा। लेकिन फिर भी मैं बड़े हृदय से, किसी को भी तकलीफ हुई है नहीं, मैं वही बोल रहा हूं, मैं वही बोल रहा हूं,
क्या एक महिला की संज्ञा बकरी दी जा सकती है? और संजय राउत कह रहे हैं, संजय राउत कह रहे हैं कि क्या हो गया बोला है तो एफआईआर तो दर्ज हुई है, देख लूंगा मैं तेईस तारीख को।
मैं वही बोल रहा हूं कि मैं बड़े दिल से, मैं बड़े दिल से क्षमा मांगता हूं।
तो बीस तारीख को जनता भी तो देख लेगी, महिला वोटर भी तो देखेंगे फिर कि वोट किसको डालना है नहीं डालना।
सुनील राउत जी हमारे भाई समान है, हमारे, अरे अमीश भाई सुनिए तो, अरे सुनिए तो, मुहावरे में गलत जबानी हो जाते उसके लिए हम क्षमा मांगते हैं। उनके कहने का तात्पर्य वो नहीं था, एक कहावत था कि भाई बलि का बकरा समझे हो क्या या बलि की बकरी समझे हो, तो ठीक है, उसके लिए मैं मैं क्षमा मांगता हूं।
ओके, कहावत थी, कहावत थी, इसमें एकनाथ शिंदे, देवेंद्र फडणवीस, अजीत पवार को बोलने की आवश्यकता क्या थी? कहावत बोल रहे थे संजय राउत के भाई, और वो कह रहे हैं कि मैं संजय राउत का भाई हूं,
आपको सुनील राउत जी की कहावत तो, हेलो, आपको सुनील राउत जी के, एक मिनट, आपको सुनील राउत जी का, हाँ सुनिए ना, पता है आपने सुनील राउत जी का बयान तो सुना।
मैं संजय राउत का भाई हूं। वो उन्होंने ये बात बोली, वो बाइट को मैं दिखा सकता हूं। ओके, एक सेकेंड, आलोक, अजय आलोक, अजय आलोक, आपको मौका दिया मैंने, अजय आलोक, अजय आलोक फर्स्ट यू.
एक मिनट अमीश भाई, एक मिनट अमीश भाई,
मैं बिल्कुल आगे आपको
देखिए
कंप्लीट कर दूं, कंप्लीट कर दूं,
तीस सेकंड दूंगा। अजय आलोक पहले।
ऐसा है,
लेकिन आपको
अजय आलोक जी,
एक बात बता देता हूं कि शिवसेना हो, शिवसेना हो चाहे महाआघाड़ी पिछाड़ी के जो भी नेता हो, महिलाओं की बेइज्जती करने में इनको अंदर से आत्मिक शांति और खुशी मिलती है। मंच पे वो आदमी बोल रहा है कि मेरे सामने कोई बलि का बकरा नहीं मिला भाजपा को, इसलिए एक बकरी को सामने ले आए, तो उस महिला को जानबूझ के बकरी कहा गया। आजकल बकरे और बकरी से ही इनका प्यार बढ़ गया शिवसेना वालों को ना। दिक्कत यही, यही तो मैं कह रहा था कि बाला साहब की तमाम तमाम चीज़ें को भूलकर अब बकरा बकरी में आ गए, भाईजान पे आ गए, मुसलमान वोट पे आ गए, दुनिया में हर चीज़ सत्ता हमें चाहिए। अरे सत्ता की मलाई चाटने के लिए ये इन्होंने पच्चीस साल की दोस्ती में पीठ में छुरा खंजर घोप के ये महागाड़ी पिछाड़ी इन्होंने बनाई उद्धव ठाकरे। अब हम कह रहे हैं कि सत्ता की मलाई, हिंदुओं को तो हम संगठित इसलिए,
वैसे रुक रुक के टीस आ जाती है अजय आलोक आप लोगों की भी कि 25 साल की दोस्ती, 30 साल की दोस्ती, ऐसा तो नहीं है ये दोस्त चुनाव के बाद एक होने वाले हैं।
देखिए ऐसा है ना कि बाला साहब के आदर्शों को जो कब्र में सुला चुका हो उनको चिता भी नसीब नहीं होने दी। ऐसे लोगों के साथ दोस्ती तो दूर, हम दूर दूर तक उनके साथ संबंध भी नहीं चाहेंगे। दोस्ती तो बहुत दूर की बात है।
जी आनंद, आनंद दुबे, आनंद दुबे,
हम विचारों की तिलांजलि, अपने पूरी विचारधारा का त्याग देना, किस बात की पॉलिटिकल पार्टी बन रहे हो?
कमाल की बात है अजय भाई की, कमाल की बात है कि बकरा और बकरी को भी धर्म से जोड़ दिया, उसको भी मुसलमान बना दिया। धन्य हो आप लोग मेरे प्रभु। लेकिन आपको मंगेश कुंडालकर के मंच पर जहां एकनाथ शिंदे की बड़ी बड़ी तस्वीर लगी है, वहां जब अश्लील नृत्य हो रहा है वो दिखाई नहीं देता।
ये मैंने तो नहीं बनाया, ये मैंने नहीं बनाया, अभी आपने बना दिया तुरंत, अभी आपने तुरंत बना दिया। वैसे
अभी आपने कहा ना कि इनको आजकल बकरा बकरी ज्यादा दिखाई दे रहा है। अरे आपने ही तो कहा। मतलब कैसे लोग हो यार, मतलब कैसे लोग हो।
बकरा बकरी को मुसलमान अभी आपने बना दिया।
नहीं नहीं, वही कह रहा हूं कि आप कहना क्या चाहते हो, खुल के तो आए ना।
हम लोग तो खस्सी की बलि देते हैं नवरात्रा में, नवमी के दिन।
अरे अरे भैया, आप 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 यही सब करो, जीव की हत्या करो, खस्सी की बलि करो, आप जीव हत्या करो।
खुल के तो आए, खुल के तो कह रहे हैं कि हम तो खस्सी की बलि देते हैं नवरात्रा के दिन, मां पे चढ़ाते हैं। आप बकरा बकरी कर रहे हो, दाढ़ी से प्रेम हो गया आपको,
अरे यही तो, यही तो है, यही तो
बहुत
बकरा बकरी करते
है
बहुत बड़ी खबर आ रही है, एक और
रहिए।
आपके अंदर।
बड़ी खबर आ रही है।
आप आप हिंसा में बड़ा।
कल महायुति, महायुति एक बड़ी बड़ा कार्यक्रम करने के लिए जा रही है। महायुति की 10 बड़ी योजनाओं की घोषणा करेंगे सीएम शिंदे। कल किसानों और युवाओं को महायुति की एक बड़ी योजना का ऐलान कर सकते हैं सीएम शिंदे। कल कोल्हापुर में महायुति की बड़ी रैली है। देवेंद्र फडणवीस डिप्टी सीएम मौजूद रहेंगे, अजीत दादा पवार डिप्टी सीएम मौजूद रहेंगे, खुद मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे मौजूद रहेंगे। यानी महायुति के तमाम बड़े नेता एक मंच पे कल एक साथ आएंगे बड़ी घोषणा करने के लिए। तो महाराष्ट्र के चुनाव में कल एक बड़ा ऐलान करेगी महायुति, यानी एनडीए अलायंस एक बड़ी घोषणा करने के लिए जा रही है। इस समय की बड़ी खबर है। और वोट जिहाद को भी सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर है। वोट जिहाद को बीजेपी और शिंदे सेना एक बड़ा मुद्दा बनाने जा रही है इस विधानसभा चुनाव के अंदर। बड़ी खबर आ रही है गोरखपुर से। गोरखपुर में एक बार फिर पोस्टर लगाए गए हैं और अब गोरखपुर में लगे हैं बटोंगे तो कटोंगे के पोस्टर।
अब ये लगातार सीएम योगी आदित्यनाथ की फोटो के साथ ये पोस्टर लगाए गए हैं। ये बड़ी खबर है, पहले महाराष्ट्र में लगे थे बटेंगे तो कटेंगे के पोस्टर, अब गोरखपुर में लगे हैं, फिर लखनऊ और नोएडा में भी लगे थे पोस्टर, कनाडा में भी ये नारे को लगाया जा रहा है। अजीज खान कहा कहते हैं ना, रोक सके तो रोक लो, अब तो लगता है कि देश भर में इस नारे की गूंज है, ये गूंज आप तक भी पहुंच रही है।
देखिए अमीश भाई, समाजवादी पार्टी का तो सिर्फ एक ही नारा, अरे सर सुनिए ना, समाजवादी पार्टी का तो सिर्फ एक ही नारा है, ना बटेंगे ना कटेंगे, 2027 में नफरत फैलाने वालों को हटाएंगे। ये जनता का नारा है, ये समाजवादी पार्टी का नारा नहीं है। क्योंकि जिस तरह ये नफरत की बात करते हैं और उत्तर, अरे सुनिए ना सर, आप सुनिए ना, अरे सर हम कोई नारा देना ही नहीं चाह रहे।
देखिए, इनका नारा एक है, आपको नारे बदलने पड़ रहे हैं। इनका नारा एक है, आपके अनेक है और आपको बदलने पड़ रहे हैं बार बार।
अरे सर सुन तो ले, या नारे की, चुनाव नारे से नहीं जीता जाता है, चुनाव काम से जीता जाता है और काम इनके पास है नहीं, ये सिर्फ नफरत से जीतना चाहते हैं। अरे वाकई में अगर इन्होंने काम किया है तो काम की बात करें, ये बटेंगे कटेंगे क्या?
पर पर मैं मैं अजीज खान, मैं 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 पूरा समझना चाह रहा हूं कि इस नारे में एकता के संदेश, इस नारे में एकता की बात कर रहे हैं योगी आदित्यनाथ, तो इस एकता में नफरत कैसे दिख रही है आपको?
एक बात आपको बता दूं सर, सर, सर
मतलब इसमें नफरत क्या है?
देखिए, नफरत ये है, हमारा देश प्रथम है और देश में हिंदू, सुनिए ना सर, आप सर सुनिए ना, अरे सुन ले, अरे सुन लेना सर आप, यहां पर हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सब रहता है, तो हम तो ये क्यों नहीं कहेंगे हिंदू मुस्लिम साथ रहेंगे, एकता का राज चलेंगे और एकता के साथ चलेंगे।
जातियों में बांटना प्यार है, एकता की बात करना नफरत है। जी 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 सुन रहा हूं बिल्कुल।
एक बात आप समझ लें कि जब तक हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सब साथ नहीं रहेगा, इस मुल्क का विकास नहीं होगा।
ये तो कहा ही जा रहा है, ये तो लगातार कह रहा है हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में सब भाई भाई, ये तो लगातार कहा जा रहा है पिछले पचहत्तर सालों से।
सिर्फ एक की बात, एक तरफ कह रहे हैं सबका साथ सबका विकास, दूसरी तरफ आप कटेंगे और बटेंगे की बात कर रहे हैं।
नहीं, एक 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 सेकेंड, एक बताइए, आप भी तो जाति में बांट रहे थे, आप भी तो जाति में बांटने का खेल खेल रहे थे ना।
सर एक देखिए, देखिए, देखिए अमीश भाई, आप स्पष्ट
खेल को बीजेपी ने थोड़ा और बढ़ा दिया, उन्होंने बोला बटोगे तो कटोगे, आपने जाति में बांटा,
सर, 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 अमीश भाई, अमीश भाई, वो तो आप, वो तो सुनिए, वो तो, वो तो, वो तो समाजवादी पार्टी नहीं, पूरा इंडिया गठबंधन चाहता है कि दलित शोषित वंचित समाज जो है उसका, उसको हक मिलना चाहिए, जातीय जनगणना होनी चाहिए ताकि उसका उसको हक मिले।
ठीक है, ओके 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 ओके, एक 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 मैं एक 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 प्रतिक्रिया सबसे ले लूं। आनंद दुबे, आनंद दुबे, बटेंगे तो और कटेंगे नारे में आपको नफरत क्यों दिखाई दे रही है?
पिछड़े समाज से लेके अगले समाज तक सबकी गिनती होनी चाहिए ताकि उसको उसका हक
एक लाइन में जवाब, then doctor Ajay Alok. Okay Aziz Khan, hold on.
नहीं अमीश भाई, अमीश भाई, अमीश भाई, अभी आपने कहा कि कल महायुति के नेता बहुत बड़ा सम्मेलन करने वाले, कोई घोषणा करने वाले, अपना मैनिफेस्टो लेने वाले हैं, तो आप ये भी बताइए देश की जनता को कि कल मुंबई के बीकेसी ग्राउंड पर महाविकास आघाड़ी की एक बहुत बड़ी सभा होने वाली है, जिसमें राहुल गांधी जी, मल्लिकार्जुन खड़गे जी, शरद पवार साहब और उद्धव ठाकरे साहब भी गारंटी लेकर आ रहे हैं कि हम महाराष्ट्र को क्या देने वाले हैं आने वाले पांच साल जब हमारी सरकार होगी।
मिल जाए। तो ये तो रहे।
एक मजबूत स्थिर सरकार क्या क्या महाराष्ट्र निवासियों के लिए करेगी, ये भी बताइए।
ठीक है, लेकिन बटेंगे और कटेंगे के नारे में आपको नफरत कहां दिखाई दे रही है? बटेंगे तो कटेंगे के नारे में आपको नफरत कहां दिखाई दे रही है?
अरे न बटेंगे न कटेंगे भाई, अरे न बटेंगे न कटेंगे, भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ डटेंगे तभी तो इनके अहंकार और तानाशाह के पंख छटेंगे और ये भगेंगे।
फाइव सेकेंड्स। ठीक है, ठीक है, अजय आलोक, अजय आलोक, अजय आलोक, अजय आलोक, वो कह रहे हैं आप नफरत फैला रहे हैं, ये प्यार का संदेश है, राहुल गांधी उद्धव ठाकरे का प्यार का संदेश है।
अखिलेश यादव का प्यार का संदेश है, मोहब्बत की बात करते हैं।
देखिए ऐसा है, पहली
They talk about love and you talk about hate.
पहली बार तो अमीश, पहली बार मोहब्बत को दुकान में बेचने का काम भी राहुल गांधी किए, जो बोले कि मोहब्बत की दुकान में मैंने मैं बेच रहा हूँ। दुकान में तो खरीद बिक्री करते हैं तो मोहब्बत बेच रहे थे, लेकिन बेच रहे थे भाईजानों को। दो दो बार मुसलमान जोड़ो यात्रा करके आ गए। अब महाराष्ट्र गाड़ी पिछाड़ी, उसी मुसलमान जोड़ो यात्रा का हिस्सा बन गए कल बीके सिंह।
जी जी, लेकिन वक्त एक अंतराल का हो गया व्यूअर्स, ब्रेक के लिए रुकता हूं मैं। ब्रेक के बाद एक बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी देखते रहिए CNBC Awaaz पे टक्कर का ट्यूसडे एडिशन।